एक महिला बोल रही है कि मेरा रेप किया गया है के द्वारा, और डी जी पी महोदय बोल रहे हैं कि महिलाएं तो पुरुषों को आकर्षित करती हैं और फिर आरोप लगाती हैं।
मूव मीडिया में आपका स्वागत है और मैं हूं हमजा। देखिए, Chirag Paswan पटना में थे और उन्होंने Nitish Kumar से वक्त मांगा था। Nitish Kumar ने कल तक वक्त नहीं दिया था और हमने बात भी की थी Chirag Paswan से इससे लेकर। आज हम हमारे साथ हैं ChandanSingh जी, जो लोजपा के प्रवक्ता हैं, Chirag Paswan के हनुमान कह लीजिए। क्यों नहीं वक्त मिल रहा, क्या वजह है?
देखिए, वक्त तो मिलना चाहिए और अभी तो कुछ समय बाकी भी है। उम्मीद करते हैं कि वक्त माननीय मुख्यमंत्री जी हमारे नेता आदरणीय Chirag Paswan जी को देंगे। देखिए, इसमें क्या है कि बिहार में जो बेरोजगारी बढ़ी है, पिछले सोलह साल में बिहार के युवाओं को रोजगार नहीं मिला है, और हमारे नेता आदरणीय Chirag Paswan जी ने जिस तरीके से आवाज़ उठाई है, तो हाँ हाँ शिक्षकों का हो, अभ्यर्थियों का हो, वो बिहार के बेरोजगार नौजवानों का हो, बिहार में फैले भ्रष्टाचार का हो, पुल पुलिया के निर्माण में जो भ्रष्टाचार है उसका हो, तो माननीय मुख्यमंत्री जी के सात निश्चय पे जो हमारे नेता आदरणीय Chirag Paswan जी ने प्रहार किया है, तो कहीं ना कहीं इसका यह भी एक कारण है कि माननीय मुख्यमंत्री जी असहज महसूस करते हैं आदरणीय Chirag Paswan जी का सामना करते हुए।
हाँ, शिक्षकों की भी आवाज़ उठा रहे थे, एस टी टी वालों से मिले थे। हाँ, अच्छा, मतलब अभ्यर्थियों के मामले में जितने इतना सारा बेरोजगारी, सात निक्षय ये सब उठाया।
तो हाँ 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 सारा विषय जो सिलसिलेवार है, तो मात्र एक नेता आदरणीय Chirag Paswan जी ही नौजवानों को का जो आवाज़ उठा रहे हैं, तो माननीय मुख्यमंत्री जी असहज महसूस कर रहे होंगे।
हाँ
लेकिन यह विषय असहज महसूस करने का नहीं है। यह हमारे स्वर्गीय संस्थापक आदरणीय रामविलास पासवान जी, भारत के दूसरे अंबेडकर की, की प्रथम बरसी का है। इसमें तो एक दलगत राजनीति से ऊपर उठने का समय है। तो माननीय मुख्यमंत्री जी को कहीं ना कहीं अब क्या डर है, क्या भय है, तो उनको समय देना चाहिए।
जी, तो आ, क्या लगता है कि जो Nitish Kumar हैं इन मुद्दों पर, बेरोजगारी के मुद्दों पे सबसे ज़्यादा अगर वो उठा रहे थे तो आपके चिराग उठा रहे थे, तो ये भी एक बड़ी वजह है कि नहीं मिल रहा वक्त।
जी जी बिल्कुल देना चाहिए। जी जी
तो आगे उठाइएगा अब आप लोग।
देखिए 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 हमारे नेता जो हैं वो कभी राजनीतिक लाभ और हानि से ऊपर उठ के काम करते हैं।
हाँ,
बिहार के हित में जिस तरीके से उन्होंने बनाया Bihar first Bihari first vision document को, और माननीय मुख्यमंत्री जी ने उसको सिरे से खारिज कर दिया, जबकि उसमें समस्या का समाधान का भी जिक्र है कि किस तरीके से बिहार से हम लोग बेरोजगारी को हटाएंगे।
दूर कर देंगे जी।
और यही नहीं, आप देखे होंगे कि सीतामढ़ी में जाके हमारे नेता ने कहा कि माँ सीता के लिए राम जानकी कॉरिडोर भी बनाया जाए, तो रोजगार पे फोकस हमारे नेता का रहता है।
तो अब क्या, अब मिलने का टाइम नहीं, तो ऐसा तो नहीं कि अब आप लोग सवाल पूछना बंद कर देंगे, मामला उठाना बंद कर देंगे?
नहीं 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 नहीं, बिहार के हित में और बिहार से जो सरोकार होगा, हम लोग मुखर आवाज़ बनकर कहीं ना कहीं बिहार की बारह करोड़ आवाम की बात को सरकार के सामने रखेंगे और प्रयास करेंगे कि सरकार उनको सुधारे।
हाँ,
कहीं ना कहीं देखिए, सरकार इस सोलह साल में, आप अभी तो आपके सामने है, जनता दरबार में जिस तरीके से महिला सामने माननीय मुख्यमंत्री जी के बोल रही है कि आपके विधायक हमारे हस्बैंड के हत्या कराए हैं, एक महिला बोल रही है कि मेरा रेप किया गया है के द्वारा, और डी जी पी महोदय बोल रहे हैं कि महिलाएं तो पुरुषों को आकर्षित करती हैं और फिर आरोप लगाती हैं। तो माननीय मुख्यमंत्री जी के समक्ष है, ये हम नहीं बोल रहे हैं, लोक जनशक्ति पार्टी नहीं बोल रही है, ये महिलाएं बोल रही हैं माननीय मुख्यमंत्री जी के सामने। तो अगर सोलह साल में आप महिलाओं का अगर सम्मान बिहार में किए होते तो महिला को क्या ज़रूरत था आपके जनता दरबार में आके गुहार लगाने की। बिहार में माननीय मुख्यमंत्री जी कोई काम पिछले सोलह साल में नहीं किए हैं। जनता दरबार लगाने की ज़रूरत उन लोगों को आन पड़ी है। उनके देखिए सहयोगी, वो चाहे बी जे पी हो चाहे जीतन राम मांझी जी हो, सब लोग जनता दरबार में लगा रहे हैं। जनता का कोई काम हो रहा है क्या बिहार में?
जन जनता की बात उठाते रहेंगे, अभ्यर्थियों की बात उठाते रहेंगे।
कोई काम नहीं हो रहा है।
नीतीश जी वक्त दें या ना वक्त दें, हम बात मुद्दा उठाते रहेंगे। जो बिहार में बेरोजगारी है वो भी सबको बताते रहेंगे। आप जुड़े रहे हमारे साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.